मिर्जापूर के लड़की सान्या मिर्जा एंडिये यानि नैशनल डिफेंस अकैडमी 2022 एक्जाम पास कर देश की पहली मुस्लिम महिला फाइटर पाइलेट बनी है साथ ही वह यूपी की भी पहली लड़की है जो फाइटर पाइलेट बनी है सान्या मिर्जापूर में स्थिट जसोल गाओं की निवासी है और खबरों के अनुसार उन्होंने बताया कि वह देश की फाइटर पाइलेट अवनी चतुरवेदी को बहुत पसंद करती थी और शुरू से उनके जैसा बनना चाहती थी इसके पहले भी सान्या ने NDA की परिक्षा दी थी लेकिन काम्याब न हो पाई मगर दूसरी बार उन्होंने एक्जाम पास कर लिया और 149 रैंक हासल की महिलाओ की फाइटर पाइलेट के गिंती में अवनी चतुरवेदी अलॉंग विट टू ओफर कोहोर्ट्स मोहाना सिंग और भावना कांत के बाद अब सान्या मिर्जा देश की फाइटर पाइलेट के रूप में चुनी गई है हम आपको बता दे कि fighter pilot के लिए महिलाओं के लिए सिर्फ दो ही seats reserved होती है जिसमें सानिया ने अपनी मेहनत से एक seat हासिल की सानिया ने primary से लेकर 10 वी तक की पड़ाई गाउं में पंदित चिंटामनी दुबे इंटर कॉलेज से की इसके बाद 12 में वो यूपी बोर्ड की जीला टॉपर रही और फिर इसके बाद सेंचूरियन डिफेंस अकेडमी से एंडिया की तैयारी की खबरों के हिसाब से इंटर्व्यूज में सानिया ने बताया कि सिर्फ CBSC या ISC बोर्ड वाले बच्चे ही नहीं बलकि हिंदी मीडियम से पड़े बच्चे भी NDA पास कर सकते हैं सिर्फ जरूरत है मेहनत और लगन की और ऐसे में मुस्लिम कम्यूनिटी से आने वाले यह महिलान और महिलाओं के लिए यह उधारन रखा है कि जजबा होना चाहिए कुछ कर दिखाने का देश सबको एक समान अफसर प्रदान करता है यह थी जीविशा तोषनिवाल के रिपोर्ट दे ट्रूहंट चैनल के लिए